आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अमर का विलोम शब्द क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अमर का अर्थ समझते हैं। अमर का अर्थ होता है जो कभी न मरे या हमेशा जीवित रहने वाला, यानी कि जिसकी मृत्यु कभी नहीं होती उसको हम अमर कहते हैं। तो अमर का विलोम शब्द यानी कि विपरीत आर्थक शब्द होता है मर्त्य, और मर्त्य का अर्थ होता है नश्वर। नश्वर यानी जो मरने वाला हो या जिसका कभी ना कभी नाश हो जाएगा या जो कभी ना कभी मर जाएगा। आइए अब हम अमर और मर्त्य को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि इतिहास में कुछ लोग अपने कार्यों की वजह से अमर हो जाते हैं, या आप कह सकते हैं कि रामायण और महाभारत जैसे ग्रंथों में कई अमर पात्रों का वर्णन है, या फिर आप कह सकते हैं कि प्रत्येक मर्त्य व्यक्ति को अपने जीवन का अंत एक दिन देखना पड़ता है, या फिर आप कह सकते हैं कि मर्त्य जीवन में दुख और सुख दोनों का अनुभव होता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।